हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे यूपी बिहार का ट्रेडिशनल रेसिपी Sattu paratha और साथ ही इन दिनों इंटरनेट में काफ़ी ज़्यादा वायरल और ट्रेंडिंग में चल रही इस Tomato chutney को। रही बात इन दोनों रेसिपी को बनाने की या फिर इनकी टेस्ट की, तो ये बनाने में जितना आसान है उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में आपको टेस्टी और अच्छी लगेगी। तो यूपी बिहार में लिट्टी या फिर सत्तू के पराठे को चोखा या फिर अचार के साथ सर्व किया जाता है, लेकिन आज मैं इसे थोड़ा हटके बना रही हूँ। इसे सर्व करने के लिए आज हम इस Viral tomato chutney के साथ इसे सर्व करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम चलते हैं इसे बनाने की तरफ। तो सबसे पहले हम इस वायरल हो रही Tomato chutney को बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चार medium size के टमाटर को अच्छे से धो के ले लिया है। अब इन सभी टमाटर को हम बीच से इस तरीके से कट कर लेंगे। तो कट करने के बाद अब हम इधर गर्म कढ़ाई या फिर पैन में दो चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इन सभी कटे हुए टमाटर को एक एक करते हुए हम रखते जाएंगे और इसे ढककर हम एक से दो मिनट तक पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो एक से दो मिनट तक पकाने के बाद अब फिर से हम इन सभी टमाटर को पलटकर फिर से हम एक से दो मिनट तक पका लेंगे, ताकि जो टमाटर का स्किन है वो अच्छे से निकल जाए और टमाटर जो है वो पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो इन सभी टमाटर को पकाते कुछ देर हो गए हैं और ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। इनके ऊपर का जो स्किन है वो भी अच्छे से निकल रहा है। तो इस पॉइंट पे हम फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और इन सभी पके हुए टमाटर को हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इनके स्किन को हम निकाल लेंगे और इन सभी टमाटर को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ मस्टर्ड ऑयल में पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और इसे भी मैश किए हुए टमाटर में हम अच्छे से मिक्स करके मैश कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च, प्याज, धनिया पत्ती अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल के एक बार और अच्छे से इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस या फिर रेड चिल्ली पाउडर या फिर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो बस बनकर रेडी है हमारी ये ट्रेंडिंग और वायरल में चल रही टमाटो की चटनी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो Sattu paratha जो बनाने के लिए हम आटा लगाएंगे वो हम हल्का सा सॉफ्ट लगाएंगे, ताकि जब हम स्टफिंग करेंगे और इसे जब हम बेलेंगे तो साइड साइड से जो मसाले हैं सत्तू के वो ना निकले। तो ये हमारा मेन पॉइंट है। तो यहाँ पे हम लेंगे दो कप आटा, इसमें डालेंगे हल्का सा नमक, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हल्का सा इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो जो डो है हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। तब तक हम इधर Sattu masala बना लेते हैं। Sattu masala या फिर स्टफिंग बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे डेढ़ कप सत्तू। ये आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगी। और इसमें हम ऐड करेंगे हल्का सा नमक, कटी हुई लहसुन और हरी मिर्च, साथ ही ग्रेट किया हुआ अदरक, मंगरेला, अजवाइन, अचार का मसाला, नींबू का रस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल और आम का अचार। इन सभी को फिर से हम एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस स्टफिंग या फिर Sattu masala का जो टेक्सचर है वो अच्छे से मॉइस्ट होना चाहिए ताकि जब हम इसे हाथों में इस तरीके से करें तो ये अच्छे से बाइंड हो सके। जब भी इस स्टफिंग के हम पराठे बनाएंगे ना तो रोल करते समय जो ये मसाले हैं स्टफिंग वाले, ये इधर उधर से बस निकले ना। तो पराठा के लिए Sattu मसाले का स्टफिंग जो है बनकर रेडी है। तो अब डो में से हम एक medium size का पेड़ा या फिर लोई लेंगे और इसे हम इस शेप में, कटोरी शेप में कर लेंगे। कटोरी शेप में करने के बाद जो है हम इसके अंदर स्टफिंग को भरेंगे और इसे अच्छे से हम पैक कर लेंगे। पैक करने के बाद हल्का सा सूखा आटा लगाएंगे और इसे हल्का सा प्रेस करते हुए हम इसे गोल शेप में अच्छे से बेल लेंगे। तो हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए हम इसे medium size में अच्छे से गोल कर लेंगे। आपको साइज़ बड़ी या फिर छोटी आपको जैसी रखनी है, आपकी ये चॉइस है। तो इसे अब हम गरम तवे पे रखेंगे और हल्का सा इसे पकने देंगे। जैसे ये हल्की सी पक जाएगी हम इसे पलट कर फिर से इसे पकने देंगे। तो हम इसे मीडियम हीट पे पकाएंगे। तो अच्छे से पकाने के बाद अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे ऑयल या फिर घी, आपको जो पसंद है आप इसमें लगा सकते हैं। तो अच्छे से तेल लगाने के बाद जो है अब हम इसे हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे, ये अपने आप जो है पराठे जो हैं अच्छे से फूलने लग जाएंगे। तो इस तरीके से एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, आपके भी सत्तू के पराठे जो हैं एकदम फूले फूले बनेंगे, कहीं से भी नहीं फटेंगे। तो हमारे गर्मा गर्म सत्तू के पराठे जो हैं बनकर रेडी है। हम इसे सर्व करेंगे इस वायरल टोमेटो चटनी के साथ और साथ ही थोड़ा सा दही और अचार भी मैंने लिया है। आपको जो पसंद है आप इसके साथ इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन एक बार आप इस दोनों रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अगर आपने वायरल इस टोमेटो चटनी को ट्राई किया है तो मुझे कमेंट करके भी बताइएगा। और इस वायरल टोमेटो चटनी को ना आप ब्रेड, चावल, रोटी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए, चैनल को Subscribe और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching.